शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का भाव $100 प्रति बैरल की दहलीज पर पहुंच गया है। सोमवार को कच्चे तेल के दाम में 1.2% का उछाल आया। रूस द्वारा यूक्रेन पर संभावित आक्रमण के डर से सोमवार को तेल की कीमतें 7 साल के अधिक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्रेंट crude का भाव उछलकर $95.56 प्रति बैरल हो गया, जो पहले $96.16 के स्तर को छुआ था। यह अक्टूबर 2014 के बाद सबसे अधिक भाव है। वहीं WTI crude का दाम 1.4% बढ़कर $94.38 प्रति बैरल हो गया, जो सितंबर 2014 से सबसे ऊंचे $94.94 के सत्र के उच्च स्तर के करीब है। अमेरिका ने दावा किया है कि रूस जल्द ही यूक्रेन पर हमला कर सकता है। ऐसी स्थिति में अमेरिका और यूरोपीय देश रूस पर प्रतिबंध लगा सकते हैं। प्रतिबंध लगाए जाने से पहले ही तंग बाजार में दुनिया के शीर्ष उत्पादक से निर्यात को बाधित करेगा। इससे कच्चे तेल के दाम $100 प्रति बैरल को पार कर जाएंगे। रूस एनर्जी मार्केट में बड़ा रोल प्ले करता है। यूरोपीय देशों के लिए रूस सबसे बड़ा नेचुरल गैस सप्लायर है। उसका सऊदी अरब के साथ भी अच्छा संबंध है। सऊदी अरब oil प्रोड्यूसिंग नेशन का लीडर है। ऐसे में रूस चाहे तो पूरी दुनिया में एनर्जी क्राइसिस बढ़ा सकता है। वहीं गोल्डमैन सैच की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में कच्चे तेल के दाम $100 प्रति बैरल को छू सकते हैं। वहीं जेपी मॉर्गन ने 2022 में $125 प्रति बैरल और 2023 में $150 प्रति बैरल तक दाम छूने की भविष्यवाणी की है। कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी का अब भारत ही नहीं बल्कि पाकिस्तान पर भी बड़ा असर हो सकता है। भारत में 4 नवंबर 2021 के बाद से पेट्रोल और डीजल के दामों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। सरकार के दबाव के चलते सरकारी तेल कंपनियां कच्चे तेल के दामों में इजाफा होने के बावजूद पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ा रही हैं, लेकिन चुनावों के बाद वे घाटा पूरा करने के लिए कीमतें अचानक बढ़ा सकती हैं। भारत जरूरत का अधिकतम हिस्सा तेल आयात करता है। कच्चे तेल के दाम में बढ़ोतरी से भारत में पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी होगी। वहीं कच्चे तेल में इजाफा से राजकोषीय घाटे में बढ़ोतरी होगी।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल में उछाल से पाकिस्तान में पहली बार पेट्रोल की कीमत 150 रुपए के पार हो सकती है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 1 फरवरी से पेट्रोल की कीमतों में 6 रुपए और डीजल की कीमतों में 5 रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है। अगर सरकार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की बढ़ती कीमतों का बोझ उपभोक्ताओं पर डालने का फैसला करती है तो 16 फरवरी से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 13 रुपए और 18 रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी हो सकती है। इस समय पाकिस्तान में पेट्रोल 147 रुपये 83 पैसे प्रति लीटर और हाई स्पीड डीजल 144 रुपये 62 पैसे प्रति लीटर और हल्का डीजल तेल 114 रुपये 54 पैसे प्रति लीटर पर बेचा जा रहा है। Report, Market Times TV.
Fresh दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।